तो थार एक शौक है और लोग अपने शौक को पूरा करने के लिए थार खरीद लेते हैं मेरे साथ तरुन तोमर जी है जो इस गाड़ी को खरीद चुके हैं कब खरीदा भी आपने ये मैंने अपने बांजे के जनम दिन पे 19 नवंबर को खरीदी है अच्छा और किता चला चुके हो तक ये अब हजार क्लोमेडर चल चुकी है इसकी पहली सर्विस का टाइम आ रहा है तो मैं तरुन भाई के जाथ में उनकी इस थार में आ गया हूँ जो की इन्हों ने अपने बांजे के बढ़ने बढ़ने बढ़ी दी जी भाई तो मज़ा ही अलगे इसके लिए इसके लिए जब मैंने बोकिंग डाली थी तो मेरे को बोला गया था कि छह महीने की वेटिंग रहेगी इसके वह जो चाइना में चिपसेट का प्रॉल्म चल रहा है उससे रिलेटेड था बट फिर मेरे को अचानक से कॉल आया कि हमारे पास तो हम लेन दोड़ा जाएंगी और क्या क्या चला रहे थे इसके पहले इससे पहले बूस्ली इनवा चलाई है एफोर चलाई है वोक्स्वेकन की वेंटो चलाई है तो आप बता सकते हैं तो थार लोग खरीटे क्यों है इसका जवाब चाहिए क्योंकि जहां से आप बिलॉं करते हो जिस कम्यूटी से और जिस जगे से वहाँ पर इसका चलन बहुत इस गाड़ी का तो थोड़ी वज़े है इसकी अपनी फैन फॉलोइंग है हर किसी को समझ में नहीं आती और जिसको आती है उसके दमाग से जाती नहीं तो अभी जब आपी से खरीद लिए हो तो कितन अचांदार कार है अचा जैसे लोग बोलते हैं कि रियर सीट पे एकडम कमटेबल नहीं है तो उस पर क्या बोलोगे जी तो हम लोग यही बात करके हैस रहते कि जो वाइफ है वो तो बढ़ेंगी नहीं ड्राइवर में ही रहूंगा बच्चा बढ़ेगा तो वो आगे चला तो आपने सामान भी रखा होगा तो या तो फिर दो लग गए होगे तो सामान कैसे लेके के को बताएगे वही सबसे ज़्यादा हमको छीज थोड़ा सा शेरिक करके आई कि जितना हम लोग ने लगेज पैक किया वो लगेज हम लोग ने अज़स्ट कर लिया इस गाड़ी मे मेरे को लगा वो यह है कि इसमें स्प्लेट टेल गेट है तो उसमें आप नीचे वाला गेट खोल के नीचे वाला समान सेट कर दें और फिर उसके बाद अंदर से उपर से समान एड़स्ट कर सकते हैं दूसरे उसके उपर और तो एड़स्ट हो जाता है मोडिफिकेशन लोग बहुत करवाते हैं अभी वी थार में इतना कुछ आ गया इसके बावजूद तो या भी सोच रहे उसके लिए जी कुछ-कुछ चीजन सोची है जैसे इसमें जो चड़ने के टाइम में फुट पुट रिस्ट है वो एक वो है जो I think Land Rover Range Rover वाली आप लोग रूपए भी लगा रहे हैं है अच्छ आप इसा मेरे कुछ अभी तक है तो यहां गयान दे जो जो लोग ऐसा कर वाते हैं उनHe तो गारी अगर आप चलाना चाहते हैं तो इस टॉक को पसंद करें तो अच्छा लगा मुझे अपसे सुन करें क्योंकि अमोमन आप जिसे लोग ना ऐसा नहीं सोचते हैं तो यह अच्छा लगा मुझे चलो परफॉर्मेंस प्या जाते हैं तो परफॉर्मेंस में कैसा रहा है तो अच्छा परफॉमेंस पिलाप हुई एचा परफॉमेंस है, फ्यूल एकनॉमी ठीक है, थोड़ा सा गाड़ी की शेप और साइस के हिसाब से, गाड़ी अभीसली अरोडाइनमिक नहीं है, यह मैं दिक लेक फरारी और लंबॉगणी टाइप्स कार नहीं है, एक बॉक्स है तो हवा कट करती है, तो आवाज आती है, एर साउंड आती है, यह मैंने भी महसूस किया था, शुरू मैं जिक्र भी किया था, कि जब आप हंड़िट के ऊपर चल रहे हो तो तो यह आवाज मतलब बड़ी थोड़ा सा स्ट्रैक भी करती है, ट्राइबिंग के दोराइनमिक और कभी-कभी ऐसा लगता है कि हलका सा गाड़ी आपको वाबल दे रही है, वो मेभी इसकी शेप और साइस की विज़सी है, बट अगर आप एक डिसेंट स्पीड में, स्पीड लिमिट के हिसाब से चलें, तो बहुत कमफरिटिबल कार है, सीट मैं आप देख सकते हैं, अगर लगता है, तो मुझे यह सबसे बड़ी कमी लगती है, आपको क्या लगता है, कोई दिक्कत होती है नहीं जानना चाहरा है, मेरे को अभी तक है वो डेड पेडल नहीं दिया गया इस गाड़ी में, जो कि अगर होता तो बहुत पढ़िया रहता है, क्यांकि आपका एक अपना पर फरी रहता है, आप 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 सेट करके अपना रिलाक्स कर सकता है, अच्या, मैलेज का मिलता है? मैलेज इस वक्त जो दे रही है, मैंको चेक करना पड़ेगा, आने लास्ट चेक नहीं किया था, आइसे चीज तक लिए तो अब भी पहला सर्विस तक आप प्राइडमेंट प्यूई है नहीं ऐसी कोई चीज नहीं है मेरे हिसाब से जब गारी ली गई थी जितनी चीजें हैं जो भी है सब बढ़िया है कोई प्रॉब्लम नहीं है बस वही है फर्स सर्विस पर जाए लाँचिंग के बाद इतना वक्त वजा चुका हुआ है लगबग अगर पहले आगई होती तो कोई वह नहीं रहता बट आए तिंग यह मेरे लिए बहुत अच्छा ताइमिंग ताइसी की तो बात नहीं कर सकते हैं लेकिन अगर कही मोका मिला हो जहां पर आप जिक्र करना चाहो एसी की कूलिंग अगर कैसी है क्यों लोग बोलते हैं एक पर लोग भी कि अगर देखे लोग लोग रागता है अच्छा बोलना चाहोगे मैं अगर क्रिक्ट खिलने जाता हूं एक दन मैं यह लेकर गया गया एक जगए पर आट ख़गे अपना फट गगए ना मुझे होग करना पड़ ना कोज वह उपना फट गगए अपना फट गए लोग देखते हैं हैं अभी भी तो यह थे भाई सहाब इन्होंने चलाया है इनकी वजहें थी जिसके वजह से खईदा इनके लिए सेलिबरेशन था क्योंकि बांजे के बड़े पर मिल गया और अपनी बात रख दी है पहली सर्विस करवाएंगे खुब सारा और चलाएंग और कुछ सजेशन चाहते हैं या कुछ सवाल करना चाहते हैं मुझसे अभाई जी से तो मेरे इंस्टाग्राम पर आईएगा मेरा इंस्टाइंड अलामेट.विती सवाल करिए सारे चावाल लिजाए थैंक्यू भाई और मेरे को बोला नहीं गया है बट सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दवाईए ऐसी लोग चीए मुझे थैंक्यू सोमा थैंक्यू